नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका उत्तराखंड एग्जाम क्रैकर में। दोस्तों हमारा आज का टॉपिक है जिला सीरीज का उधम सिंह नगर। आज हम उधम सिंह नगर के बारे में पढ़ेंगे और इससे जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सारे कवर किए जाएंगे हंड्रेड परसेंट। ऐसा नहीं कि इसमें छूटने की गुंजाइश रहेगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट के बारे में। तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। कब हुई थी? 1995 में इसकी स्थापना हुई थी। तो जब इसकी स्थापना हुई थी तो उससे पहले किस ज़िले का भाग था? तो ये था नैनीताल ज़िले का भाग। उधम सिंह नगर पहले किसके अंतर्गत आता था? नैनीताल ज़िले से अलग करके इसे बनाया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं मंडल। तो ये कुमाऊं मंडल का एक ज़िला है। उधम सिंह नगर किस मंडल में आता है? कुमाऊं डिवीज़न के अंतर्गत आता है। इसकी लंबाई 170 किलोमीटर और चौड़ाई लगभग 30 किलोमीटर है। ठीक है, लंबाई लगभग 170 किलोमीटर और चौड़ाई है लगभग 30 किलोमीटर। अब देखिए दोस्तों, ये लंबाई चौड़ाई में हर डिस्ट्रिक्ट में इसको मेंशन नहीं करूंगा। मैंने केवल उधम सिंह नगर में इसको इसलिए मेंशन किया है कि एक पतली सी पट्टी के रूप में फैला हुआ डिस्ट्रिक्ट है। उधम सिंह नगर कैसा है? एक पट्टी के रूप में फैला हुआ है। ठीक है, तो इसकी लंबाई का गैप और चौड़ाई का गैप काफ़ी ज़्यादा है। लंबाई चौड़ाई का रेशियो देखो तो इनमें काफ़ी ज़्यादा अंतर देखने को मिलता है, इसलिए मैंने इसको इसमें मेंशन किया है कि इसकी लंबाई और चौड़ाई भी पूछी जा सकती है। ठीक है, उधम सिंह नगर नैनीताल ज़िले से अलग करके बनाया गया। मैं ऑलरेडी आपको ये बता चुका हूँ कि नैनीताल ज़िले से इसको अलग करके अलग ज़िला बनाया गया है। अब देखते हैं दोस्तों, उधम सिंह नगर तीन उपभागों काशीपुर, रुद्रपुर और खटीमा से मिलकर बना है। उधम सिंह नगर कितने उपभागों से मिलकर बना है? तीन उपभागों से मिलकर बना है। और आपको किस टाइप से इसकी ट्रिक याद रखनी है तो देखिए, आईपीएल आजकल चल रहा है तो इसमें एक टीम रहती है शाहरुख खान की, जिसका नाम है केकेआर। शाहरुख खान की टीम का नाम क्या है? केकेआर। तो ये उधम सिंह नगर के तीन क्या हो जाएंगे? उपभाग हो जाएंगे। देखिए, के से हो जाएगा काशीपुर, के से हो जाएगा खटीमा और आर से क्या हो जाएगा? रुद्रपुर। तो इस टाइप से आप छोटी छोटी ट्रिक बना के भी याद कर सकते हो। अब देखते हैं उधम सिंह नगर में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पूर्वांचली, कुमाऊनी, थारो, बुक्सा सभी जातियों के लोग रहते हैं। ठीक है, तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि उत्तराखंड का कौन सा जिला है जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पूर्वांचली लगभग सभी लोग रहते हैं, तो इसका आंसर आएगा यूएसएन। या तो घुमा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि उत्तराखंड का कौन सा जिला है जिसमें लगभग सभी जातियों के लोग अधिक संख्या में रहते हैं, तो वो रहते हैं उधम सिंह नगर में। अब आप बोलोगे कि सर ऐसे तो देहरादून में भी पंजाबी रहते हैं, मुसलमान रहते हैं और कुमाऊनी रहते हैं। इसका मतलब दोस्तों ये है कि यहाँ पे अधिक संख्या में रहते हैं। ठीक है, अदर डिस्ट्रिक्ट में क्या है, कम मात्रा में रहते हैं, लेकिन आपने उधम सिंह नगर में देखा तो हिंदू भी काफ़ी रहते हैं, सिख भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। ठीक है, तो सभी धर्मों के लोग या जातियों के लोग अधिक संख्या में निवास करते हैं, तो वो डिस्ट्रिक्ट है उधम सिंह नगर। अब बात करेंगे उधम सिंह नगर के प्रमुख स्थलों के बारे में कि यहाँ पे कौन-कौन से प्रमुख स्थल हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे रुद्रपुर का।
तो उधम सिंह नगर का मुख्यालय है रुद्रपुर में। अब उत्तराखंड में तेरह जिले हैं। उत्तराखंड में कितने जिले हैं? तेरह जिले हैं। तेरह जिलों के मुख्यालय आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। तेरह जिलों के मुख्यालय याद करने की ज़रूरत नहीं है। तेरह में से जो ग्यारह जिले हैं, तेरह में से जो ग्यारह जिले हैं, उनके जो मुख्यालय हैं वो जिले के ही नाम पे हैं। तेरह जिलों में जो ग्यारह जिले हैं उनके मुख्यालय कौन से हैं? जिले के नाम पे हैं। जैसे देहरादून का मुख्यालय देहरादून, पौड़ी का पौड़ी, नैनीताल का नैनीताल, अल्मोड़ा का अल्मोड़ा। लेकिन दो जिले हैं उधम सिंह नगर और चमोली, जिनके मुख्यालय क्या है? डिस्ट्रिक्ट के नाम पे नहीं है। अब देखिए उधम सिंह नगर का मुख्यालय रुद्रपुर में और चमोली का है गोपेश्वर। तो ये दो डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे जिनको आपने याद करना है, बाकी ग्यारह क्या है? जिले के नाम पे है। तो इस टाइप से आप इन्हें याद रखना। अब देखते हैं स्थापना। तो रुद्रपुर की स्थापना की थी रुद्रचंद ने। रुद्र की स्थापना कौन करेगा? रुद्र तो सिंपल है, रुद्रचंद ने इसकी स्थापना की है। अगला देखते हैं नानक मत्ता साहिब। नानक मत्ता साहिब तो ये सिखों का एक तीर्थ स्थल है। नानक जी से पता चल रहा है कि ये क्या है? सिखों का एक पवित्र तीर्थ स्थल है। यह खटीमा पानीपत राजमार्ग पर स्थित है। नानक मत्ता कौन से राजमार्ग पर है? तो यह है खटीमा पानीपत हाईवे पे। इसका प्राचीन नाम बक्सी है। रुद्रपुर का, सॉरी, नानक मत्ता का प्राचीन नाम बक्सी है। ये एग्जाम में पूछा जा चुका है कि नानक मत्ता का प्राचीन नाम क्या है, तो नानक नानक मत्ता का प्राचीन नाम है बक्सी। यहाँ पर गुरु नानक अपने शिष्यों बाला और मर्दाना के साथ आए थे। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नानक मत्ता में गुरु नानक के कौन से शिष्य आए थे, तो आए थे बाला और मर्दाना, यहाँ पे आए थे। अगला देखते हैं दोस्तों, नानक मत्ता में दिवाली से एक दिन पूर्व मेला लगता है। तो ये जो क्वेश्चन है, इस टाइप से अगर क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट कर लिया तो एग्जाम में आपके सिलेक्शन के चांस काफ़ी बढ़ जाते हैं। ये क्वेश्चन क्या करते हैं, मेरिट बनाते हैं। ये तो सबको पता है कि नानक मत्ता कहाँ पे है, ठीक है, लेकिन नानक मत्ता में मेला कब लगता है, तो दिवाली से एक दिन पूर्व लगता है। और यहाँ पे सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह जी भी आए थे। अब क्वेश्चन देखो किस टाइप से पूछ पूछ सकता है आयोग। ये तो आपको पता है कि नानक जी आए थे और गुरु गोविंद सिंह जी आए थे। अब ये भी पूछ सकता है कि नानक मत्ता में सिखों के कितने गुरु आए थे, एक, दो, तीन, चार। तो दो गुरु आए थे, गुरु नानक और गुरु गोविंद सिंह जी यहाँ पे आए थे। ठीक है, या तो पूछ सकता है कि निम्न में से कौन सा गुरु नानक मत्ता में नहीं आया था, तो आपने क्या करना है, आपको पता है कि गुरु नानक जी आए थे और गोविंद सिंह जी आए थे, तो तीसरे गुरु क्या हो जाएंगे, नहीं आए थे। अब बात करेंगे काशीपुर की। तो काशीपुर की स्थापना की थी काशीनाथ ने। अब देखिए काफ़ी सिंपल है, रुद्रपुर की स्थापना रुद्रचंद, तो काशीपुर की स्थापना काशीनाथ ने की थी देवी चंद के शासनकाल में।
अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन बनने के क्या चांस रहेंगे कि काशीपुर की स्थापना किसने की, तो काशीनाथ ने की, ठीक है। काशीपुर की स्थापना किस चंद शासक के शासनकाल में हुई? फिर आप काशीनाथ मत करना, समझ में आया? काशीपुर की स्थापना किसने की? काशीनाथ ने की। लेकिन अगर पूछा जाएगा कि काशीपुर की स्थापना किस चंद के, किस चंद वंश के शासनकाल में हुई, शासक के समय में हुई, तो आपने करना है देवी चंद, राइट आंसर, ठीक है। और ये भी पूछा जा सकता है कि काशीनाथ किसका सामंत या जो भी रहा हो, किसका सामंत था, तो ये था देवी चंद का सामंत। इसका प्राचीन नाम था गोविषाण। काशीपुर का प्राचीन नाम क्या था? गोविषाण। और यहाँ पे है एक द्रोण सागर, जिसका निर्माण पांडवों ने किया था। काशीपुर में द्रोण सागर है, इसका निर्माण किया था पांडवों ने। तो ये आपको डायरेक्ट याद रखना है, वन लाइनर कि द्रोण सागर कहाँ पे है? काशीपुर में। अगला देखते हैं दोस्तों, उज्जैन का किला। तो उज्जैन का किला है काशीपुर में। उत्तराखंड के एग्जाम में काफ़ी बार किले पूछे जा चुके हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि उज्जैन का किला काशीपुर में है। और काशीपुर अट्ठारह सौ बहत्तर में नगर क्षेत्र बना। काशीपुर नगर क्षेत्र कब बना? 1872 में। काशीपुर में गुमानी पंत का जन्म हुआ। काशीपुर में गुमानी पंत का भी जन्म हुआ था। चीनी यात्री ह्वेनसांग काशीपुर आया था छह सौ चौंतीस ईस्वी में। और आयोग ने अभी सचिवालय का एक एग्जाम कराया, उसमें आयोग ने आंसर दिया है कि छह सौ छत्तीस ईस्वी में, और बुक में लिखा है छह सौ चौंतीस ईस्वी में। अब देखिए दोस्तों, एग्जाम में क्या होता है, आपने छह सौ चौंतीस किया है लेकिन आयोग ने दे दिया छह सौ छत्तीस। अब आपको ऑप्शन किस टाइप से सॉल्व करना है, जैसे पूछा गया कि ह्वेनसांग काशीपुर कब आया, अब आपको ऑप्शन दे दिया कि छह सौ एक, ठीक है, छह सौ सोलह, छह सौ छत्तीस और छह सौ बहत्तर। इस टाइप से आपको चार ऑप्शन दे दिए। अब कुछ क्या करेंगे स्टूडेंट, कहेंगे कि हमने छह सौ चौंतीस पढ़ा है, इसमें से कोई नहीं, मतलब हमें ऑप्शन में कोई तो है नहीं, उनमें छह सौ चौंतीस तो दिया नहीं है, तो कहीं इसको छोड़ के आ जाएंगे, इस क्वेश्चन को छोड़ के आ जाएंगे। आपको छोड़ना नहीं है, आपने छह सौ चौंतीस पढ़ा है, आपने देखना है कि छह सौ चौंतीस के सबसे क्लोज वाला ऑप्शन कौन सा है। अब देखिए छह सौ एक, छह सौ सोलह बहुत ज़्यादा दूर है, छह सौ बहत्तर सबसे पास में कौन सा है, छह सौ छत्तीस है। तो आपने जो सबसे क्लोज वाला ऑप्शन रहेगा उसे क्या करना है, टिक करना है, चाहे कोई भी ऑप्शन हो, ठीक है। इस टाइप से आपने क्या करना है, एग्जाम में पेपर को सॉल्व करना है। और ह्वेनसांग को युआन चांग के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपने ध्यान रखना है कि ह्वेनसांग का दूसरा नाम क्या है, युआन चांग। अब पूछा जाएगा कि युआन चांग काशीपुर कब आया, आप कहोगे कि युआन चांग तो हमने पढ़ा ही नहीं, कभी कोई आया नहीं था काशीपुर, लेकिन ह्वेनसांग को युआन चांग कहते हैं। तो आपने ध्यान रखना है कि छः सौ छत्तीस में आयोग ने आंसर माना है, तो छः सौ छत्तीस आप इसे कर सकते हो, ठीक है। छः सौ चौंतीस या छत्तीस, क्या पता आयोग आंसर की चेंज कर दे, कोई पता नहीं रहता आयोग का। अगला देखते हैं दोस्तों, काशीपुर में ज्वाला देवी ज्वाला देवी को ही उज्जैनी देवी या इसी को बाला सुंदरी देवी कहते हैं, तो इसका मंदिर है। बाला सुंदरी का मंदिर कहाँ है? काशीपुर में है। और यहाँ पे चैती मेला लगता है। चैती मेला किस में लगता है? बाला सुंदरी देवी के मंदिर में लगता है। अब आपने ध्यान रखना है कि ज्वाला देवी, ज्वाला देवी काशीपुर में है और ज्वालपा देवी पौड़ी में है। ज्वालपा देवी पौड़ी और ज्वाला देवी काशीपुर, ठीक है। तो चैती मेला कहाँ लगता है? काशीपुर में लगता है। अगला देखते हैं जसपुर। तो इसका प्राचीन नाम है शाह जफर। जसपुर का प्राचीन नाम क्या है? शाह जफर है। और इसकी स्थापना की थी जसोदन मिस्त्री, जसोदन ने। स्थापना का श्रेय किसे जाता है? जसोदन को जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है पंतनगर। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन देखने को बनते हैं। यह भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय है। भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय कौन सा है? पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय। और इसकी स्थापना की थी जवाहरलाल नेहरू ने। स्थापना किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी 17 नवंबर 1960 को। इसकी स्थापना हुई थी 17 नवंबर 1960 को। पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में कृषि कुंभ यानी कि किसान मेला वर्ष में दो बार आयोजित किया जाता है, रबी की फसल और खरीफ की फसल में। रबी की फसल और खरीफ की फसल में आयोजित किया जाता है। तो आपने ध्यान रखना है, ठीक है। पूछा जा सकता है कि पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में कौन सा मेला आयोजित किया जाता है, तो यहाँ पे किया जाता है कृषि कुंभ मेला या किसान मेला आयोजित किया जाता है दो बार, और कब? रबी और खरीफ के समय। पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय भारत में हरित क्रांति की जननी कहलाती है। भारत में देखो हरित क्रांति का जनक किसे कहते हैं, तो वो कहते हैं एम एस स्वामीनाथन को। लेकिन अगर पूछा जाएगा कि हरित क्रांति की जननी किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है पंतनगर विश्वविद्यालय को। अब आपने ध्यान देना कि अगर पूछेगा कि विश्व में हरित, हरित क्रांति का जनक किसे कहते हैं, ठीक है, तो वो कहा जाता है नॉर्मन बोरलॉग को। किसे कहा जाता है? नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है। अगर पूछेगा भारत में हरित, हरित क्रांति का श्रेय किसे जाता है, तो वो जाता है एम एस स्वामीनाथन को, ठीक है। और पूछेगा भारत में हरित क्रांति के जननी किसे कहते हैं, तो वो कहते हैं पंतनगर विश्वविद्यालय को। इसके बाद कुछ फैक्ट हैं दोस्तों, इनमें ज़्यादा कुछ डीप पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मैंने इनको डायरेक्टली यहाँ पे मेंशन कर दिया। द्रोण सागर आपको याद रखना है काशीपुर में। द्रोण सागर कहाँ है? काशीपुर में। गिरी सरोवर काशीपुर में और अटरिया देवी रुद्रपुर में। तो ये पॉइंट आपको डायरेक्ट याद रखने हैं, इनके बारे में ज़्यादा वाइड ज़्यादा सिलेबस या ज़्यादा नोट्स बना के ऐसा नहीं कि आप बोलो कि इनके बारे में भी बता दो, जब एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने के चांस है ही नहीं तो ज़्यादा इसके बारे में डिस्कस करके कोई फ़ायदा नहीं। हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी सिलेबस कंप्लीट हो, तो ठीक है, आपको ये याद रखना है कि द्रोण सागर काशीपुर में, गिरी सरोवर काशीपुर और अटरिया देवी कहाँ पे है? रुद्रपुर में। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।